अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सभी नाजरीन का मैं खैर मकदम करती हूँ QNS TV में। मैं हूँ सबा अंसारी। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि कल कश्मीर सूबे के क्लास टेंथ के रिजल्ट्स डिक्लेयर किए गए, जिसमें हमने देखा कि स्टूडेंट्स की उम्दा परफॉर्मेंस देखने को मिली है। ऐसे ही एक स्टूडेंट जिनका नाम फैसल हमीद है, आज हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि public English medium high school Hansipura से हैं। इन्होंने क्लास टेंथ में 500 में से चार सौ छियानवे नंबरात हासिल करके इम्तियाज़ी मुकाम हासिल किया है। तो चलिए बात करते हैं इनसे और जानने की कोशिश करते हैं कि इनका क्या ख्याल है इस क्लास टेंथ के जो रिज़ल्ट आया है इसके बारे में। तो सबसे पहले फैसल साहब, मैं आपका खैर मकदम करती हूँ QNS TV में।
जी मैम, शुक्रिया।
आप हमारे व्यूवर्स को अपने बारे में बताएं।
जी मैम, मेरा नाम फैसल हमीद है। I am from Nilang Batpora Shopian और मैं अपने और मैं public English medium high school Hansipur में पढ़ता पढ़ता था। जी मैं मैं पिछले मैं पिछले दस सालों से मैं इसे पढ़ाई हासिल कर रहा था। मैं नर्सरी से लेकर टेंथ तक मैंने सारी पढ़ाई इसी स्कूल में की है मैम।
चलिए ठीक। जब रिज़ल्ट डिक्लेयर हुआ, आपको पता चला कि क्लास टेंथ का रिज़ल्ट डिक्लेयर हो चुका है और आपका रिज़ल्ट आ चुका है, तो कैसा फील हुआ आपको?
जी मैम। जी मैं जब रिज़ल्ट डिक्लेयर हुआ तो इस वक्त हम कोचिंग सेंटर में थे, तो मैम स्टूडेंट्स चिल्ला रहे थे कि रिज़ल्ट डिक्लेयर रिज़ल्ट डिक्लेयर हुआ, लेकिन मैम मुझे पर मुझे भरोसा नहीं हो रहा था क्योंकि बहुत बहुत स्टूडेंट्स का बहुत स्टूडेंट्स ऐसे ही कह रहे थे कि डिक्लेयर हुआ।
हाँ, पिछले कुछ दिनों से कुछ अफवाहें।
जी मैम, फिर हम एक स्टूडेंट्स के पास गए, वहाँ जमा हो गए हम, तो सच में रिजल्ट डिक्लेयर हुआ था। तो मेरा मैम जो मैम दोस्त है मेरा अबरार अमीन, मैंने इसको कहा कि आप पहले अपना रोल नंबर इसको दीजिए, देखते हैं कि आपने क्या हासिल किया है। तो जब मैम इसने रोल नंबर दिया तो इसके फोर एटी सिक्स से मुझे मैम बहुत खुशी हुई। फिर मैंने मैंने सोचा कि मैं रूम पे जाके वही अपना रिजल्ट चेक करता हूँ, लेकिन मैंने सोचा नहीं, वहाँ वहाँ भी नहीं चेक करेंगे। मैंने उसको कहा आप मेरे मार्क्स चेक कीजिए। तो जब मैम मार्क्स निकले तो वहाँ फोर नाइन्टी, इसने कहा कि आपने फोर नाइन्टी सिक्स हासिल किया है। तो मैम मैम बहुत ज़्यादा खुशी हुई, बहुत ज़्यादा खुशी हुई मैम।
आपको बहुत बहुत मुबारक, आपने अपने स्कूल में फ़र्स्ट पोजीशन हासिल की है।
जी मैम शुक्रिया।
तो आप अपने पेरेंट्स का बताइए, जबकि आपके पेरेंट्स को पता चला कि आपकी फ़र्स्ट पोजीशन हासिल हुई है और 496 मार्क्स आपने स्कोर किए, तो उनका कैसा रिएक्शन था?
जी मैम। जी मैम। जी मैम, अपने पेरेंट्स के बारे में मैं मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि मेरे पेरेंट्स ने हमेशा मुझे सपोर्ट किया। पर्टिकुलर मेरे बाप ने, जो मैम फादर है मेरा, उसने मेरे मैम पढ़ाई में इसने कोई कसर नहीं छोड़ी है। मैम बचपन से लेकर टेंथ तक कोई कसर नहीं छोड़ी इसने पढ़ाई में, और हमेशा मुझे पढ़ाई में सपोर्ट करता रहा, कोई भी कसर नहीं छोड़ी पढ़ाई में, खासकर पढ़ाई के फील्ड में। तो जब उसको मैम पता चला कि इसने स्कूल में टॉप किया, फोर नाइन्टी सिक्स मार्क्स हासिल किए हैं, तो उसने बहुत बहुत ज़्यादा खुशी हुई इसको कि और उसे कांग्रेचुलेट किया क्या कि आपको मुबारकबाद, आपने अपने स्कूल में टॉप किया है।
चलिए अच्छी बात है। आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस थी रिजल्ट्स को लेकर कि कितने मार्क्स आ सकते हैं?
मैम रिजल्ट्स को लेकर जब मैंने एग्ज़ाम मुकम्मल किया तो एक्सपेक्टेशन यही थी कि फोर नाइन्टी एट, फोर नाइन्टी नाइन इसी के आसपास एक्सपेक्टेशंस थी।
जब रिजल्ट निकला मैम फोर नाइन्टी सिक्स था, तो मैंने सोचा हाँ ठीक है, जितनी मेहनत की थी उतना मेरा मिल चुका है। लेकिन जो एक्सपेक्टेशंस टीचर्स मुझ पर कर रहे थे कि आपको 500 आउट ऑफ 500 लाने हैं, तो मैं मैं इसको मुकम्मल नहीं कर सका। मुझे बहुत ज़्यादा खुशी जब मैंने अपना रिज़ल्ट सुना, लेकिन इस बात की नाखुशी भी थी कि मैं अपने उस्तादों की जो मुझ पर एक्सपेक्टेशन थी मैं उसको पूरा नहीं कर सका।
तो आप सेटिस्फाई हैं अपने रिजल्ट से?
मैम खुद तो मैं सेटिस्फाई हूँ, लेकिन इस बात से मैंने आपको पहले ही कहा कि शायद मुझे लगता है कि मेरे टीचर मुझसे सेटिस्फाई नहीं है कि they wanted me to hit the target of 500 out of 500।
ठीक। अच्छा, जैसे हम जानते हैं कि कोविड 19 की वजह से पूरा एजुकेशन का जो सिस्टम है वो चेंज हुआ, ऑनलाइन मोड में स्टडी हुई है, तो आपको क्या लगता है इसका कुछ इफ़ेक्ट पड़ा आपकी एजुकेशन पर?
जी मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि जिस स्कूल में पढ़ता हूँ वहाँ के टीचर्स, वहाँ का मैनेजमेंट सब कुछ बहुत बढ़िया है। जी मैं वो हमेशा चाहते हैं कि हम वक्त से पहले ही बच्चों का सिलेबस कवर करें। मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि जो हमारा स्कूल है वो इन ट्यूशन के दौरान मीन्स दिसंबर, जनवरी, फरवरी, इन तीन महीनों में हमारा मैक्सिमम सिलेबस कवर किया जाता है। About sixty sixty percent plus syllabus cover किया जाता है। तो क्या ऑनलाइन जब ऑनलाइन जब लॉकडाउन हुआ तो हमारे टीचर्स ने बहुत ज़्यादा कोशिश की, कभी स्कूल में कभी इधर हमें पढ़ा है, लेकिन ड्यू टू स्ट्रिक्ट रेस्ट्रिक्शन की वजह से वो स्कूल में इसको कंटिन्यू नहीं कर सके। फिर उन्हें उन्होंने भी ऑनलाइन मोड स्टार्ट किया, हमें भी ऑनलाइन क्लासेस देने पड़े, लेकिन ओवरऑल जो था हमें हमारा मैक्सिमम सिलेबस पहले से ही कवर किया गया था, तो इतना इफेक्ट नहीं हुआ।
ठीक। अच्छा, जब स्कूल अथॉरिटीज़ को पता चला कि आपके फर्स्ट पोजीशन आपने हासिल की है, आपके टीचर्स को, उनका कैसा रिएक्शन था?
जी मैम, मैंने बहुत ज़्यादा टीचर्स ने मुझे कॉल की कि कहा कि कांग्रेस बेटा आपने अपने स्कूल में टॉप किया है, बहुत बढ़िया। हर एक टीचर की हर एक टीचर ने फ़ोन किया कि बहुत बढ़िया बेटा। लेकिन मैम मैं आपको पहले ही कहा कि वो मुझ पर five hundred out of five expect कर रहे थे, तो मुझे लगता है कि उतनी खुशी नहीं थी उनको जितना वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये पाँच में पाँच सौ लाएगा।
चलिए ठीक। अच्छा, अब आगे क्या क्या प्लानिंग्स है आपकी, किस फील्ड में आप जाना चाहेंगे, क्या करने का इरादा है आगे आपका?
जी मैम, मैं अभी मेडिकल फील्ड में पढ़ाई कर रहा हूँ, मैं परिपुरा में मेडिकल की कोचिंग कर रहा हूँ, तो आगे मेरा प्लान है कि मेडिकल मेडिकल फील्ड में जाऊँ, नीट को क्वालिफाई करूँ, यही प्लान है मेरे मैम।
हमारी बेस्ट विशेज़ आपके साथ है, इंशाल्लाह आप नीट क्वालिफाई करो।
जी मैम ठीक है।
तो अब आप उन स्टूडेंट्स को क्या मैसेज देना चाहेंगे जो इस साल टेंथ क्लास में हैं और इस साल वो एग्ज़ाम्स में अपीयर होंगे, उनके लिए आपके क्या मैसेज रहेगा?
मैम उनके लिए मेरी यही मैसेज है कि अच्छे से पढ़ाई करो, अपने टीचर्स का इनकी इज़्ज़त का ख्याल रखो, अपने स्कूल का नाम रोशन करो। और क्योंकि मैंने आपको यही पहले ही बताया कि मेरे टीचर्स मुझ पर ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आप पाँच में पाँच सौ लाओगे, तो चूँकि मैं यही नहीं था मैं ये नहीं कर सका, तो उनके लिए मेरी यही मैसेज है कि कि उन टीचर्स की उम्मीद को जो जिनको मैं पूरा नहीं कर सका वो इसको पूरा कर सके।
चलिए ठीक। तो ये थे हमारे साथ फैसल हमीद साहब, जिन्होंने 500 में से चार सौ छियानवे नंबरात हासिल किए हैं। अब हम आपको मिलवाते हैं फ़ाजिल निसार साहब से, जो इसी स्कूल के पिछले साल के पास आउट हैं, जिन्होंने चार सौ अट्ठानवे नंबरात हासिल किए थे, और जानने की कोशिश करते हैं कि उनका क्या रद्द अमल रहा है क्लास टेंथ के इस साल के result.
First of all, Assalamu alaikum to all of you. First of all, I am thankful to the QNS News team who gave me an opportunity to come in front of you. सबसे पहले अगर मैं अपने स्कूल का नाम लूँगा, यहाँ पर आ, मैं पढ़ रहा था public English medium high school Hansitapura, जिसमें पिछले साल हमारा जो टॉप था वो था 498 एंड इस साल का जो जो टीचर्स की एक्सपेक्टेशन थी वो थी four hundred nine four five hundred out of five hundred, but unfortunately it is all the game of luck. यहाँ पर जो हमारा टॉपर आया इस साल का 496, फिर भी it is the moment of proud for the whole fraternity of the public English medium high school Hansitapura from Shopian. First of all, I would like to tell you that our school belongs the far flung area, कि वहाँ पर जो इंटरनेट की फैसिलिटी, कम्युनिकेशन, यहाँ पे रोड्स की फैसिलिटी, वो सब वहाँ पे उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है वहाँ पर। लेकिन फिर भी if I will talk about my faculty, that is particularly the principal and the vice principal of the institute, namely Mister Arif Hussain Hella from Batpora Kulgam and Mister Mudassir sir from Hansitapura Shopian, they are very hard working teachers. कि वहाँ पर अगर हम अपने स्कूल की बात करेंगे कि जब लॉकडाउन हुआ तो it was perhaps tenth of April two thousand twenty one जब स्कूल्स बंद हो गई। उस वक्त जब मेरे टीचर्स ने मुझे कॉल किया कि मैंने उनको बोला कि सर आपका सिलेबस कहाँ तक पहुँचा है, कि उस वक्त मेरा प्रिंसिपल मुझे बोल रहा है कि मैथ का एक रिवीजन खत्म हुआ था। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि how much hard working teachers they are, कि वो अपने जो हंड्रेड परसेंट देते हैं। कि हम कहते हैं ना कि जो टीचर्स होते हैं वो फिफ्टी परसेंट देते हैं कि और बाकी जो फिफ्टी परसेंट होता है वो बच्चे को खुद करना पड़ता है। लेकिन अगर मैं अपनी टीचर्स की बात करूंगा तो वहाँ पर नाइन्टी परसेंट एफर्ट जो होते हैं वो टीचर्स खुद लगाते हैं और वहाँ से जो काम होता है फिर स्टूडेंट्स के लिए वो बहुत आसान बनता है। कि मैं मैं भी रह चुका हूँ थर्टीन साल तक, मैं भी उस स्कूल में पढ़ रहा था, मुझे पता है कि वहाँ पर क्या है। And if you will talk about the management of the Public English Medium High School Hansitapura, particularly the chairman of the institute Mister Farooq Ahmad Bhatt and the secretary of the institute Iqbal Ahmad Sheikh, they also work really hard for the betterment of the students and the and uh, the uh, name of the Public English Medium High School Hansitapura. And I will uh, give you assurity that uh, within years uh, our school, that is Public English Medium High School Hansitapura, will be among the top institutes of the Valley of the Kashmir. कि uh, लेकिन फिर भी I again congratulate my whole faculty, that is the faculty of the Public English Medium High School Hansitapura. And at last I would like to Give some uh, tips uh, for the students who are going to appear in the uh, 10th examinations uh, which will be held in uh, uh, perhaps uh, in the uh, October November session of this year, that please work hard and uh, the most important thing uh, in the examinations and in this all the journey, that is consistency and dedication. These are the two keys to the success, that if you, you will uh, remain consistent, you will achieve whatever you will want. And uh, last uh, I have uh, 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 particular the poet, uh, poetry uh, verse of Dr. Sir Muhammad Allama Iqbal that ख्वाहिश से फल नहीं गिरते हैं झोली में, ख्वाहिश से फल नहीं गिरते हैं झोली में, वक्त की शाख को हिलाना होगा मेरे दोस्त। कुछ नहीं होगा अंधेरा को बुरा कहने से, कुछ नहीं होगा अंधेरा को बुरा कहने से, अपने हिस्से का दिया तो जलाना ही होगा। And at last I would like to again congratulate Mister Faisal Hameed who had topped uh, with 496. Uh, he is the topper of the public English medium high school Hanstapura. And uh, at last again I would like to congratulate the whole faculty, particularly Mr. Arif sir, Mudassir sir, Rashid sir, Ishfaq sir, Ejaz sir, Irshad sir, all uh, Irfan, uh, Imran sir and Talib sir. They all are really hardworking, and inshallah, inshallah our institute will be within years, it will be one of the topmost institute in the valley of Kashmir. Thanks QNS again.
नाजरीन, इसी के साथ हमारी पेशकश अपने इख्तिताम को पहुंचती है। हम भी QNS टीम की पूरी टीम की तरफ से उन तमाम स्टूडेंट्स को कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहते हैं जो इस बार क्लास टेंथ में उन्होंने अच्छे मार्क्स हासिल किए हैं। इसी के साथ मुझे यानी अपनी मेज़बान सबा अंसारी को दें इजाज़त। अल्लाह निगहबान।